इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने PC के अंदर जो हमारा password रहता है इसको कैसे create कर सकते हैं अपने account के अंदर यह मैं आपको बताने वाला हूं तो वीडियो को आप पूरा देखेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल को subscribe कर दीजेगा इसके लिए हमें सबसे पहले यहां पर start के option पर जाना है इस पर और जाने के बाद यहां पर आपको control पैनल दिखाई देगा control पर आपको जाना है control panel पर जाने के बाद यहाँ पर आपको user account दिखाई देगा यह रहा तो इस पर आपको जाना होगा तो मैं इस पर चलता हूँ जैसी आप जाएंगे तो सबसे उपर यहाँ पर आपको लिखावाएगा create a password of your account यह वाला जो है यह पर password हमारा बनता है और यही पर ही लगता है तो जैसे हम इस पर click कर देते हैं यहाँ पर मांगता है आप से new password तो यहाँ पर कुछ भी आप डाल दीजे तन वही password जो आपने same डाला है यहाँ पर भी डालिए और डालने के बाद यहाँ पर कुछ hint दे दिए यह password का जो भी आपका hint हो वो दे सकते हैं और यहाँ पर create password पर click कर दिजे जैसे आप create password पर click करेंगे यह आपके computer में लग जाएगा और उसके बाद यह आपका password काम करने लग जाएगा यही process होता है password लगाने का PC के अंदर अगर यहाँ पर आपको कुछ पूछना है तो comment box में पूछ लीजेगा अगर कुछ समझ में नहीं आया है तो और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर दीजेगा और channel को subscribe भी कर दीजेगा